नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम Selection Post Phase 9 के एच एस यानी हायर सेकेंडरी लेवल यानी टेन प्लस टू लेवल का एक और मैथ्स का सेट करने वाले हैं। चूँकि SSC ने रिसेंटली ये एग्जाम कंडक्ट करवाए थे तो these questions are the most important for your all upcoming exams, like चाहे वो ऑनगोइंग है CGL का, चाहे वो अपकमिंग एग्जाम है CGL, CHSL, MTS किसी का भी, ठीक है। और क्योंकि SSC मेक्स ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस बनाएगी SSC जो आ, उस साल पूछती रहती है, है ना। और मैथ्स के कॉन्सेप्ट्स ऑलमोस्ट सेम होते हैं, बस फ्रेम क्वेश्चन मतलब फ्रेम करने का तरीका, यानी कि आ, जैसे वो फ्रेम करती है क्वेश्चन वो चेंज करती है हर साल, ठीक है। तो इस साल किस तरह के क्वेश्चंस फ्रेम कर रही है तो is going to be important for your exam. 25 प्रश्न होंगे, 25 मिनट से ज़्यादा ट्राई करूँगा कि ना लूँ, ठीक है। बाकी आप लोग प्लेबैक स्पीड 2 में देखें, 1 में देखें, it totally depends on you. और चलो स्टार्ट करते हैं, पहले प्रश्न पे आते हैं। और इंग्लिश में पेपर है बट हिंदी वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा, I assure. तो चलो वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल पे नए होना सब्सक्राइब कर लेना। इसी टाइप का आपका CGL और CHSL का एग्जाम देखने को मिलेगा। प्रश्न देखा तुरंत भिड़ जाओ इसे। कहा गया 1664 में बेचने पे जो वस्तु है, किसी वस्तु को 1664 में बेचने पे है तो उतना ही प्रॉफिट होता है जितना अगर हम 896 पे बेचते हैं तो जितनी की लॉस होती है उतनी ही 1664 पे बेचने पे फायदा होता है। अगर 10% प्रॉफिट पे बेचना है तो कितने का। अब आप देखो, आपको पता है 1664 पे जितना आगे गए उतना ही 896 पीछे, तो अगर आपको पता है अगर इधर डिफरेंस एक्स है, इधर डिफरेंस एक्स है, इधर पॉजिटिव है, इधर निगेटिव है, सीपी निकालना है, आपको पता है सीपी प्लस एक्स इतना है, सीपी माइनस एक्स इतना है, दोनों को जोड़ के बटे दो कर देंगे सीपी आ जाएगा, क्योंकि सीपी प्लस एक्स इतना, सीपी माइनस एक्स इतना, तो आप कहेंगे दोनों को जोड़ेंगे तो two CP is equal to something, तो सीपी बराबर दोनों का योग बटे दो। इसी वजह से टीचर आपको कह देते हैं कि कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस हो जाएगा 1664 प्लस 896 बटे दो। अब 1664 में 6 जोड़ोगे तो 1670 हो जाएगा, 90 जोड़ दोगे तो 1760 हो जाएगा, 1760 में 8 जोड़ दोगे 2560, 2560 का आधा करोगे तो 1280 रुपये आपका सीपी आ जाएगा। अब 1280 सीपी है, 10% प्रॉफिट लेना है यानी कि 128 रुपये प्रॉफिट लेना है, यानी कितने में बिकेगी, 1388 रुपये। एक मिनट, बारह सौ अट्ठी, अस्सी, ये कितना हो जाएगा चौदह सौ आठ, सॉरी चौदह सौ आठ रुपये में बिकेगा, ठीक है। देखो 1280, 120, 1380 और 28, 1408, एक लाइन का प्रश्न बनेगा। कहा गया कुछ सेबों को 15 रुपये पर सेब के हिसाब से छोड़ के 11 रुपये पर सेब के हिसाब से बेचोगे तो 800 रुपये का नुकसान आएगा। आपको पता है पहले 15 में बेचते थे, अभी 11 में, यानी 4 रुपये का लॉस एक सेब पे कमा रहे हैं, तो 800 रुपये का टोटल लॉस हो रहा है, यानी कितने सेब होंगे 200। अब आपसे क्या कहा गया, कहा गया if cost price of all apples is 1800, यानी कि 200 एप्पल्स का कॉस्ट प्राइस कितना है 1800, यानी कि एक एप्पल 9 का बिक रहा है। तो कहा गया सेलिंग प्राइस ऑफ 20 apples if profit earned is 10%, कहा गया अगर 10% का प्रॉफिट लेना चाहे तो 20 एप्पल। अब देखो एक वस्तु का 9 रुपये, 10% प्रॉफिट यानी 9.9 में बेचना और कितने सेब बेचने हैं 20, तो 9.9 गुणे 20 यानी कि 198 रुपये आपको मिलने वाले हैं।
स्पीड तेज लगेगी, आप मान लेना कि आपने पढ़ाई नहीं करी है, ठीक है। स्पीड तेज लगे तो आप प्रीवियस जो सेट्स मैंने करवाए उसमें जाओ, उसमें डिटेल में समझाए, और डिटेल में समझा समझा के आपका दिमाग कुंद करके मैं पढ़ाना नहीं चाहता, क्योंकि मेरा भी टाइम बेकार होगा, आपका भी टाइम बेकार होगा। A plus B plus C दिया गया, A B plus B C plus C A दिया गया, A cube plus B cube minus plus C cube minus three A B C. अब क्या फॉर्मूला बार बार लिखाऊंगा? नहीं, आपको पता है A plus B plus C, आपको पता है A B plus B C plus C A, तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का एक ही फॉर्मूला होता है। अगर ये दोनों चीज़ें दी गई हो, A plus B plus C यानी कि आठ into A plus B plus C का होल स्क्वायर यानी चौंसठ minus three times of A B plus B C plus C A यानी तीन टाइम्स ऑफ चौदह यानी कि बयालीस। अब चौंसठ में से बयालीस घटेगा कितना हो जाएगा? बाईस, बाईस अट्ठे एक सौ छिहत्तर। एक लाइन से ज़्यादा में अगर किसी ने किया इसका मतलब उसने पढ़ाई नहीं करी है। एग्जाम में कैसे उड़ाना है इन प्रश्नों को, आपको दिया गया X cube minus Y cube by eight निकालना है, यानी आपको पता क्या होना चाहिए, X minus Y by two पता होना चाहिए। X minus Y by two कैसे निकलेगा, यहाँ पे दो से डिवाइड कर दो, तो यहाँ से X minus Y by two कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। इसका क्यूब करोगे तो आपका आ जाएगा X cube minus Y cube by eight minus three A B यानी minus three X Y by two यानी three by two X Y into A minus B यानी कि one, X minus Y by two है is equal to one का क्यूब वन। एक्स वाई की वैल्यू तीन बटे दो, तीन बटे दो ऑलरेडी है, तीन बटे दो गुणे तीन बटे दो नौ बटे चार हो जाएगा, इधर जाके नौ बटे चार जुड़ जाएगा, यानी X cube minus X cube minus Y cube बटे एट कितना आ जाएगा, तेरह बटे चार। इसका हाफ पूछा गया यानी तेरह बटे चार का हाफ तेरह बटे आठ हो जाएगा। कहा गया मेयर का कोई चुनाव होता है जिसमें दो कैंडिडेट फाइट करते हैं, एक कैंडिडेट को चालीस परसेंट वैलिड वोटों का मिलता है और तेईस परसेंट जो है इनवैलिड हो जाते हैं। कहा गया टोटल वोट इतने थे तो जो हारता है उसको कितने मिलते हैं, ठीक है, सॉरी दूसरे कैंडिडेट को कितने मिलते हैं। अब देखो आपको पता है कि चालीस परसेंट वैलिड वोटों का उसे मिला, किसको, जो मतलब पहले कैंडिडेट को, बाकी बचे हुए साठ परसेंट दूसरे कैंडिडेट को। वैलिड वोटों का साठ परसेंट, वैलिड वोटों का साठ परसेंट आपको पता है तेईस परसेंट तो इनवैलिड थे, यानी वैलिड कितने थे, सतहत्तर परसेंट। सतहत्तर परसेंट का साठ परसेंट किसका, टोटल इक्कीस हज़ार थे, तो इक्कीस हज़ार के सतहत्तर परसेंट का साठ परसेंट निकालना है, तो आप कहेंगे इक्कीस हज़ार गुणे सतहत्तर बटे सौ गुणे साठ बटे सौ, बस आपका उत्तर आ जाएगा। साठ बटे सौ बेसिकली होता है तीन बटे पाँच, सौ से ये दो जीरो हट जाएंगे, यानी आपका हो गया दो सौ दस गुणे सतहत्तर गुणे तीन बटे पाँच, पाँच से एक काटोगे बयालीस, बयालीस का सतहत्तर में गुणा करना है तो सतहत्तर दूना एक सौ चौवन हासिल आएगी पंद्रह, सतहत्तर चौको तीन सौ आठ और पंद्रह तीन सौ तेईस, तो इसमें तीन से करना है गुणा। मुझे भरोसा है कि आप लोग गलत नहीं करोगे। बत्तीस तिया छियानवे सौ और चौंतीस तिया एक सौ दो जोड़ोगे सत्तानवे सौ दो आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर? I know कि मैं थोड़ी तेज़ करवा रहा हूँ, लेकिन इतनी तेज़ आपका दिमाग चलना ही चाहिए। कहा गया मार्केट प्राइस, अगर हम सेलिंग प्राइस पैंतीस, सेलिंग प्राइस पे पैंतीस परसेंट का छूट दें या बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट के छूट दें, तो जो दोनों के सेलिंग प्राइस के बीच अंतर आता है, एक ही वस्तु का मार्केट प्राइस है उस पर एक बार पैंतीस परसेंट देते हैं, एक बार बीस और पंद्रह परसेंट देते हैं, तो जो अंतर आता है वो नौ सौ नब्बे है। तो आपको सेलिंग प्राइस, मार्केट प्राइस बताना। आपको पता है अगर हम बीस परसेंट पंद्रह परसेंट का छूट देते हैं तो रिजल्टेंट कितना होता है, बीस प्लस पंद्रह माइनस बीस गुणे पंद्रह बटे सौ यानी कि तीन सौ बटे सौ यानी तीन, बीस पंद्रह पैंतीस में से तीन घटेगा बत्तीस परसेंट। यानी आपने कहा पहला तो पैंतीस परसेंट का डिस्काउंट था, दूसरा बत्तीस परसेंट का, यानी कि डिफरेंस कितना आएगा तीन परसेंट। किसका, मार्केट प्राइस का। तो तीन परसेंट मार्केट प्राइस का कितना दिया गया है आपको नौ सौ नब्बे, यानी एक परसेंट तीन सौ तीस, यानी मार्केट प्राइस कितना हो जाएगा तीन सौ तीस गुणे सौ यानी हंड्रेड परसेंट, तो कितना हो जाएगा तैंतीस हज़ार। क्लियर?
ऐसा प्रश्न देखिए, ज़्यादा दिमाग ना लगाना। टेन ए बराबर एक बटे दो दिया गया है तो आपसे वैल्यू पूछी गई sine A into cos A minus cos C divided by this one this one this. सीधे एक फिगर बना लिया करो, टेन ए बराबर एक बटे दो, इसको ए मानो, टेन ए होता है एक, ये दो है, ये रूट पाँच अपने आप हो जाएगा, ठीक है। साइन ए, साइन ए कितना हो जाएगा भैया, देखो अब यहाँ पे सी की वैल्यू, अच्छा सॉरी ये बी पे राइट एंगल है, ये सी है, ठीक है। आपसे कहा कि साइन ए, साइन ए कितना हो जाएगा one by root five into cos A, cos A कितना हो जाएगा two by root five minus cos C कितना हो जाएगा, सी के लिए one by root five divided by cos C अभी आपने निकाला one by root five, sine C कितना है, साइन सी देखो टू बाई रूट फाइव और माइनस साइन ए कितना हो जाएगा वन बाई रूट फाइव, पूरा पूरा कट जाएगा, उत्तर एक हो जाएगा। एक बात बताओ, अगर कोई कहे कि मैं ए मतलब ये वैल्यू यूज करे बिना निकालना चाहता हूँ, मैं बिल्कुल कह दूंगा निकाल सकते हो, क्योंकि अगर बी राइट एंगल है तो आप कह सकते हो ए प्लस सी बराबर नाइन्टी डिग्री। अब ए और सी में ही सारा दिया गया तो साइन ए को हम कॉस सी लिख सकते हैं, क्योंकि साइन ए को लिख सकते हैं sine ninety minus C cos C, यानी ये कट जाएगा। अब कॉस ए से साइन सी हो जाएगा और कॉस सी साइन ए हो जाएगा, यानी ये कट जाएगा। तो कोई जरूरी नहीं है वैल्यू देने की अगर एक कोण नब्बे अंश दे दिया गया। कहा गया एक धन है जिसपे आठ परसेंट पर एन एम के रेट से नौ साल का जो सिंपल इंटरेस्ट है वो इतना है। कहा गया कि सेम अमाउंट को बारह परसेंट ओ सॉरी बारह साल के लिए अगर किया जाए, अगर at what rate of interest can the same amount of interest can be received on the same sum for बारह साल। यानी आप देखो पहले आठ परसेंट की रेट से नौ साल के लिए इन्वेस्ट करा गया, यानी बहत्तर परसेंट हमें ब्याज मिला होगा टोटल, ठीक, आठ परसेंट एक साल में, नौ साल में। अब कहा गया बारह साल में अगर हमें बहत्तर परसेंट यानी ये इसी के बराबर अमाउंट प्राप्त करना है तो कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट होना चाहिए। आपको पता है आठ साल में, नौ साल में बहत्तर परसेंट, तो बारह साल में बहत्तर परसेंट पाने के लिए बहत्तर बटे बारह यानी सिक्स परसेंट। क्लियर। तीन बॉक्स है ए बी सी, जिसमें दो तीन पाँच के अनुपात में क्या रखा हुआ है, मार्बल, ठीक है। ये दो है, ये तीन है, ये पाँच है, टोटल अस्सी है, यानी दो तीन पाँच पाँच दस मिला के अस्सी, यानी एक बराबर आठ, यानी इसमें सोलह, इसमें चौबीस, इसमें चालीस मार्बल है। कहा गया छः मार्बल ए का बी में ट्रांसफर कर दिया जाता है, यानी ए से छः निकाले गए, इधर बी में आ गए, यानी ये तीस हो गए। और कहा गया दस marble are transfer from C to B, दस मार्बल इसमें से निकाले गए यानी तीस हुआ, यहाँ पे दस बढ़ जाएगा यानी चालीस। तो कहा गया न्यू रेशियो बी अनुपात ए अनुपात सी, यहाँ पे ध्यान रखना बी चालीस अनुपात ए दस अनुपात तीस, तो जीरो जीरो हट जाएगा, चार एक तीन रेशियो। क्लियर। आइसोसेलेस समबाहु त्रिभुज है, ए बी और ए सी बराबर है, ठीक है, बना लो फटाफट, एक मिनट थोड़ा सा ये देखो इस तरह से बनाओ, और फिगर उगर वहाँ पे डिजाइन ना बनाने लग जाना वरना फेल हो जाओगे, ठीक है। ए डी परपेंडिकुलर है बी सी पे, आइसोसेलेस ट्रायंगल जो होता है वो परपेंडिकुलर जो होता है मिड पॉइंट को अगले वाले के विभाजित करता है, स्टार बैच में डिटेल में करा है। ए डी आपको दे दिया गया पाँच, कहा गया पेरीमीटर ए बी सी का कितना है पचास है, यानी अगर ये ए है, ये दोनों भुजाएं बराबर हैं, अगर ये टू बी माने तो बी है, बी है, ठीक है। कहा गया पेरीमीटर पचास है, पेरीमीटर पचास होने का मतलब two A plus two B बराबर पचास, यानी ए प्लस बी आपको पता है कितना है भैया पच्चीस, ठीक है। आपको बी सी की लंबाई निकालनी है, यानी टू बी निकालना है, आपको यहाँ पाइथागोरस लगा देना है। आपको पता है A square माइनस बी स्क्वायर बराबर कितना है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ठीक है। अगर हम यहाँ से ए माइनस बी निकालें, देखो A square plus B square को A square minus B square को लिख सकते हैं A minus B into A plus B, यानी A minus B into A plus B पच्चीस है, ये बराबर पच्चीस दिया गया, यानी ए माइनस बी एक हो गया, ए प्लस बी पच्चीस, ए माइनस बी एक, यानी ए बराबर कितना हो जाएगा, ए से हमें मतलब नहीं, दोनों को घटा दो, यानी टू बी बराबर चौबीस, यानी बी बराबर बारह। अब अगर बी बराबर बारह है, एक मिनट हमने गलत किया क्या, हाँ बी बराबर बारह आ गया। अब बी सी की लंबाई कितनी हो जाएगी, टू बी, यानी कि कितनी हो जाएगी चौबीस। अब ध्यान जो देना है वो क्या देना है, अब कई बार आप घबरा जाओगे कि चौबीस कैसे, यहाँ पे पूछा गया twice the length of B C, twice the length of B C कैसे हो जाएगा, बी सी की लंबाई चौबीस तो ट्वाइस कितना हो जाएगा अड़तालीस। आपको अगर यहाँ पे कोई डाउट है तो आप ये पेरीमीटर से आया है, पेरीमीटर निकाला हो, यहाँ पे पाइथागोरस लगाया है ट्राइंगल ए बी डी में, ठीक है, क्लियर। बहत्तर से डिविजिबल हजार बार पूछा जा चुका, पहले आठ से डिविजिबल बनाओ, आठ सात दो, आठ से डिविजिबिलिटी का रूल है, लास्ट थ्री डिजिट आठ से कटनी चाहिए, आठ से डिवाइड करोगे आठ इक्कम आठ, आठ, फिर यहाँ पे आठ एक आठ सौ बहत्तर आठ से कटेगा, यानी वाई बराबर दो हो जाएगा, वाई बराबर दो हो गया। अब इस संख्या को नौ से भी काटना है, नौ से काटने के लिए सम ऑफ डिजिट्स नौ से कटना चाहिए, सम ऑफ डिजिट्स ले लो, देखो नौ तो कट गया, नौ तो अपने आप नौ से कट गया, देखो छः चार दस दो बारह आठ बीस सात सत्ताईस भी कट जाएगा, यानी बचेगा कितना आठ प्लस एक्स प्लस वाई, यानी आठ प्लस एक्स लिख दो, वाई की वैल्यू दो है, इसको हमें नौ से काटना है, यानी आठ दो दस, एक्स को कितना लेना पड़ेगा नौ से काटने के लिए, अट्ठारह बनाने के लिए आठ, एक्स बराबर आठ हो गया, टू एक्स यानी कि सोलह में से दो घटाना यानी कि चौदह उत्तर। एक लाइन का प्रश्न, इन प्रश्नों को बनाना जब बहत्तर से डिविजिबिलिटी या किसी प्रकार की डिविजिबिलिटी वाला। तो क्या कहा गया, कहा गया पाँच सौ से लेकर पाँच सौ पचास के बीच में ऐसी कितनी संख्या है जो ना तीन से डिविजिबल है ना ग्यारह से। और जब ऐसा कहा जाए ना तीन से कट रही है ना ग्यारह से, तो आपको पता है तीन से और ग्यारह का प्रोडक्ट कितना हो जाएगा तैंतीस, यानी तैंतीस से भी कटने वाली संख्याएं आपको कैलकुलेट करनी पड़ेंगी, क्योंकि आप तैंतीस से कैलकुलेट करोगे तो तैंतीस से कटने वाली तीन से भी कटेगी, ग्यारह से भी कटेगी। अब देखो पाँच सौ से लेकर पाँच सौ पचास के बीच में टोटल संख्याएं कितनी है, इक्यावन। इक्यावन संख्या, आपको पता है हर तीसरी संख्या तीन से कट रही होती है, तो इक्यावन संख्याओं में सत्रह बारह ऐसी संख्या आएंगी जो तीन से कट रही होंगी, ठीक है। पाँच सौ से लेकर पचास पाँच सौ पचास तक टोटल संख्या कितनी हुई इक्यावन। अब देखो ग्यारह से डिविजिबिलिटी यहाँ पे चेक कर लेना, देखो पाँच सौ छः पहली संख्या है जो ग्यारह से कट रही है, पाँच सौ पाँच सौ पचास के बीच में, और पाँच सौ पचास भी कट रही है, तो आप कहेंगे A plus N minus one into D, D D कितना है क्या बराबर पाँच सौ पचास। पाँच सौ छः इधर भेजेंगे तो ये चौवालीस आ जाएगा, ग्यारह से चौवालीस कटेगा चार, यानी एन बराबर पाँच, यानी ग्यारह से डिविजिबल संख्याएँ जो पाँच सौ और पाँच सौ पचास के बीच में है वो आ गई पाँच। और आपको तैंतीस से भी निकालना है, क्योंकि इसमें भी एक बार तैंतीस वाला आ गया, इसमें भी तैंतीस वाला आ गया, तो तैंतीस से डिविजिबल संख्या इक्यावन संख्याओं में एक ही संख्या हो सकती है। तो आपने कहा टोटल ऐसी संख्या जो तीन से कट रही हैं, तीन से कट रही हैं या ग्यारह से कट रही हैं या दोनों के प्रोडक्ट से, आप कहें तीन पाँच सॉरी सॉरी सत्रह, तो सत्रह संख्या सत्रह पाँच बाईस, और इसमें से चूँकि तैंतीस से डिविजिबल इसमें भी आया इसमें भी आया, तो एक बार घटाएं, दो बार आया है तो एक बार घटा देंगे, यानी बाईस माइनस एक इक्कीस, यानी इक्कीस संख्याएँ जो तीन से कट रही हैं या तो या तो ग्यारह से कट रही हैं या तो दोनों से कट रही हैं।
तो आप कहेंगे कि इक्यावन में से अगर इक्कीस संख्या ऐसी है तो ना कटने वाले कितने हो जाएंगे, इक्यावन माइनस इक्कीस यानी कि तीस। नॉर्मल सा प्रश्न। अगले प्रश्न में कहा गया ए कोई काम दस दिन में कर सकता है, बी पाँच दिन में। उन्होंने एक साथ दो दिन काम किया, ए और बी की बात की गई, ए दस दिन में बी पाँच दिन में, दोनों ने एक साथ दो दिन तक काम किया। उसके बाद बी जो है वो हटा दिया जाता है, सी आ जाता है और फिर तीन दिन में काम खत्म हो जाता है। तो आपसे कहा गया सी पचास परसेंट कितने दिन में कर, देखो दस दिन, दस दिन और पाँच दिन में अगर ये कर सकते हैं, एलसीएम ले लो, दस यूनिट अगर टोटल काम कर रहा हो, भाई साहब एक यूनिट, भाई साहब दो यूनिट, दोनों मिलकर तीन यूनिट करते हैं एक दिन में, दो दिन करा यानी चार यूनिट बचा, आप मतलब छः यूनिट हो गया, चार यूनिट बचा, चार यूनिट ए और सी मिलके, क्योंकि बी तो चला गया, ए और सी मिलके चार यूनिट तीन दिन में कर देते हैं, यानी ए और सी एक दिन में चार बटे तीन यूनिट करते हैं, ए अकेला एक करता है, ए और सी चार बटे तीन यानी सी एक बटे तीन यूनिट करेगा। अब सी एक बटे तीन यूनिट कर रहा है, आपसे करवाना है, टोटल वर्क दस माना था, दस का पचास परसेंट यानी पाँच करवाना है, सी एक दिन में एक बटे तीन, तो पाँच करने में पंद्रह दिन लगेगा, काम खत्म। तीन संख्याओं का जो योग दिया गया दो सौ दिया गया, पहली दूसरी संख्या का, दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात दिया गया, तो आपसे कहा गया दूसरी और तीसरी संख्या के बीच डिफरेंस। देखो फर्स्ट सेकंड और थर्ड मैं लिख रहा हूँ, ये पोजीशन होगी आपकी अगर आप पढ़ोगे तो। कहा गया दो अनुपात सात इनका है, पाँच अनुपात आठ इनका अनुपात है। कॉमन रेशियो निकालने के लिए यहाँ पर सात लगाओगे, यहाँ पे पाँच, खड़ा खड़ा गुणा यानी दस, पैंतीस और छप्पन, ये हो जाएगा इनका कॉमन रेशियो। अब कहा गया तीनों को जोड़ दो, जोड़ोगे तो छप्पन पैंतीस कितना हो जाएगा लला, इक्यानबे और दस एक सौ एक, एक सौ एक जो टोटल यूनिट रेशियो का योग आ रहा है वो दो सौ दो के बराबर, यानी एक रेशियो दो हो जाएगा। एक रेशियो आप लिख लो दो हो गया। अब आपसे डिफरेंस पूछा गया सेकंड और थर्ड नंबर के बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है, इक्कीस, इक्कीस रेशियो आ रहा है डिफरेंस, एक रेशियो दो है, इक्कीस रेशियो बयालीस नॉर्मल। देखो सीधी सी बात कही गई, कहा गया चौवालीस लोगों का औसत अड़सठ पॉइंट पाँच था, छः लोग बहत्तर पॉइंट आठ वाले निकल जाते हैं, यानी छः लोग कितना ज़्यादा लेके निकलते हैं एवरेज से, निकालो देखो चार पॉइंट तीन किलोग्राम ज़्यादा वाले निकल जाते हैं, ठीक है। और दो लोग कितना वाले आ जाते हैं, दो लोग पाँच छप्पन पॉइंट एक वाले आ जाते हैं, यानी कि ये सत्रह पॉइंट चार किलोग्राम कम लेके आते हैं, ठीक है। आपने कहा कि एवरेज वेट जो है अब कितना हो जाएगा, कितने लोग चौवालीस में छः गए हैं और दो आए हैं, यानी चौवालीस में से चार कम हो गए, यानी अब बचे चालीस लोग। टोटल कमी कितने की हुई, देखो छः लोग ज़्यादा वाले जाएं, ज़्यादा वाले जिस पे ज़्यादा पैसा वो आपके घर से चला जाए या कंगाली वाला आए, आपके लिए तो दुख बराबर रहेगा। यानी गए कितने, छः गुणे चार पॉइंट तीन यानी कि चौबीस एक पच्चीस पॉइंट आठ इधर गए हैं, और दो गुणे सत्रह पॉइंट चार यानी चौ सत्रह दूना चौंतीस, चौंतीस पॉइंट आठ इधर नुकसान हुआ, यानी टोटल नुकसान कितना हुआ साठ पॉइंट छः का। और ये साठ पॉइंट छः का जो है वो चालीस पे डिवाइड होगा, चालीस पे डिवाइड होने का मतलब ये साठ पॉइंट छः जो कमी करेगा वो चालीस लोगों पे करेगा, तो चालीस लगभग डेढ़ गुना है, तो डेढ़ गुने की कमी यानी अड़सठ पॉइंट पाँच से डेढ़ कम, अरे एवरेज में डेढ़, साठ पॉइंट छः पूरे पे कमी तो एक पे कितना हो जाएगा साठ पॉइंट छः बट्टे चालीस, यानी डेढ़ की कमी, यानी कि औसत में डेढ़ की कमी यानी सड़सठ। जब एक कम एक ही कमाई दी जाए, कहा गया एक ही कमाई जो है पहले इनकम दी गई, फिर सेविंग दी गई, फिर सॉरी इनकम एक्सपेंडिचर और सेविंग की बात की गई। कहा गया एक जो है वो सौ रुपये अगर कमाता है तो पैंतीस रुपये बचाता है, उनकी इनकम जो है एक सौ बीस पॉइंट एक हो जाती है, एक्सपेंडिचर बीस पर, पच्चीस परसेंट बढ़ जाता है, यानी यहाँ पे एक्सपेंडिचर कितना रहा होगा पैंसठ, पैंसठ का पच्चीस परसेंट बढ़ने का मतलब पैंसठ का एक चौथाई यानी कि सोलह पॉइंट दो पाँच बढ़ जाना, यानी इक्यासी पॉइंट दो पाँच हो गया होगा। तो कहा गया पर सेविंग इंक्रीज या डिक्रीज कितनी होती है, एक सौ बीस कमाता है इक्यासी खर्च करता है, यानी उनतालीस, उनतालीस से थोड़ा और कम यानी नौ पाँच, नौ में से आठ घटेगा, यहाँ पे ग्यारह में से अड़तीस पॉइंट नौ पाँच हो जाती है। आपने कहा पैंतीस थी अड़तीस पॉइंट नौ पाँच हो गई, यानी कि लगभग बढ़ी कितनी तीन पॉइंट नौ पाँच, तीन पॉइंट नौ पाँच लगभग ग्यारह परसेंट है। देखो तो ग्यारह परसेंट तीन पॉइंट आठ पाँच होगा, यानी ग्यारह परसेंट हो गया। क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, काम खत्म। प्रश्न कैसा भी हो हमें बजाते रहना है। कहा गया जो बार ग्राफ है वो ए और बी में इनरोल्ड स्टूडेंट्स की संख्या दिखाता है। कहा गया इंस्टीट्यूट ए पाई चार्ट में रिप्रेजेंट करें, then the angle corresponding to year 2016 will be. कहा गया ए को अगर टोटल जो ए के इंस्टीट्यूट में मतलब प्रवेश करने वालों की संख्या उसको पाई चार्ट पे लगाएं तो 2016 में जो लोग अपीयर होते हैं वो पाई चार्ट में कितने डिग्री का कोण बनाए। टोटल ए का निकाल लो तो 160, 280, 440, 3 740, 2 940, 990, 1050, 1250 टोटल है। ठीक है, 1250 का कितना पार्ट है 2016 में 300। आपको पता है 1250 360 डिग्री का कोण बनाएगा, यानी कि 125 36 डिग्री का कोण बनाएगा। 25 से काट दो 25, अच्छा 125 कितने का बनाएगा, या 25 से काट दो, 25 पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से इक्यानवे पच्चीस, और ये 5 से काटो यार, <laughs> पाँच से काटोगे तो पच्चीस आ जाएगा। पच्चीस बराबर कितना सात दशमलव दो, अगर पच्चीस बराबर सात दशमलव दो तो तीन सौ बराबर कितना हो जाएगा, इसका कितना गुना होगा लगभग बारह गुना, तो बारह गुना कर लो, बारह दूना चौबीस, बारह सत्ते चौरासी तो छियासी, यानी छियासी पॉइंट चार डिग्री। क्लियर। मेरे एग्जाम में डी आई आता था मैं खुश हो जाता था। कहा क्या गया है, कहा कि total number of workers whose daily wages are less than five hundred is what percent, यानी पाँच सौ से कम वाले वर्कर्स की संख्या कितनी है पचहत्तर। कहा is what percent less than total number of workers whose daily wages are six hundred and above, यानी छः सौ से ज़्यादा वालों की संख्या पचपन और पैंतीस कितना है नब्बे, नब्बे से पच ये कितना कम है पंद्रह, परसेंटेज में पंद्रह बटे नब्बे यानी एक बटे छः हिस्सा, एक बटे छः होता है सोलह पॉइंट दो पाँच। मेरे मुँह से सोलह पॉइंट दो पाँच निकले सोलह पॉइंट छः छः होता है। त्रिभुज दिया गया, कहा गया त्रिभुज एबीसी में ए बराबर इतना, बी बराबर इतना, बी और सी के बाइसेक्टर पी पे मिलते हैं, B P C plus P C A की वैल्यू। वैसे कोई ज़रूरत नहीं है इसको बनाने की, लेकिन मैं फिर भी बना दे रहा हूँ। देखो ये ए है भाई साहब, ये बी है, ये सी है, ए छाछठ डिग्री के हैं, बी पचास डिग्री, बी और सी के बाइसेक्टर यहाँ पे कहीं पे मिल जाते हैं। बाइसेक्टर कहने का मतलब देखो बाइसेक्टर अगर मिल रहे हैं, ये बी कोण कितना दिया गया पचास, ये कितना दिया गया छाछठ, अगर ये है तो एक सौ सोलह, यानी कि ये भाई साहब चौंसठ के होंगे, पचास, देखो ये पचास है, ये कितना दिया गया छाछठ, ठीक है।
अब आपसे कहा गया बी और ये पी पे मिलते हैं, ठीक है, तो आपको वैल्यू कौन कौन सी बतानी है, आपको पी सी है, आपको पता है पचास ये है, छाछठ ये है, तो ये कितने हो जाएंगे चौंसठ। अब आपसे कहा गया B P C, B P C कोण कितना हो जाएगा, आपको पता है हमेशा कि पचास ये है, चौंसठ ये है, इन दोनों का योग कितना हो जाएगा एक सौ चौदह, यानी इनके आधे का योग कितना हो जाएगा सत्तावन, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ तेईस। या आप कहें कि अगर जो पी है वो बी और सी के इंटरनल बाइसेक्टर्स का मध्य बिंदु है, मतलब कटान, इंटरनल बाइसेक्टर्स का कटान बिंदु है, तो बी पी सी जो होता है वो ninety plus A by two होता है, तो नाइन्टी प्लस छाछठ का आधा यानी कि तैंतीस, तो एक सौ तेईस वैसे भी आ जाता। तो बी पी सी तो हो गया एक सौ तेईस, और आपसे P C A, P C A आपको पता है, पी सी जो कि है एंगल बाइसेक्टर, तो अगर ये पूरा चौंसठ है तो ये पी सी ए कितना हो जाएगा बत्तीस, तो एक सौ तेईस प्लस बत्तीस यानी एक सौ पचपन ही पूछा गया था। खुश तो बहुत हो रहे होगे। कहा गया ए पंद्रह दिन में कर सकता है, आठ घंटे जब काम करता है, यानी एक सौ बीस घंटे में कुल मिला के ख़त्म करता है। आपसे कहा गया बारह दिन में ख़त्म करता करना है तो कितने घंटे काम करना पड़ेगा, एक सौ बीस घंटे का काम है, बारह दिन में करना है तो एक एक सौ बीस बटे बारह यानी दस घंटे पर डे करना। कहा कि बीस संख्याओं का जो कॉन्जिक्यूटिव नंबर है उनका एवरेज पच्चीस पॉइंट पाँच है, बीस संख्याओं का एवरेज पच्चीस पॉइंट पाँच। आपको पता है अगर बीस संख्या है तो उसमें जो एवरेज होता है वो हमेशा ध्यान रखना कि एन प्लस एन प्लस सॉरी अगर एन बराबर बीस है तो जो एवरेज होता है यानी ये इवन है, सम है, तो एवरेज जो होता है एन बाई टू टर्म यानी टेंथ टर्म और plus eleventh term by two होता है, ठीक है। ये बराबर आपको दिया गया पच्चीस पॉइंट पाँच, यानी कि tenth term plus eleventh term कितना हो जाएगा पच्चीस पॉइंट पाँच गुणे दो यानी इक्यावन। अब एक ऐसा सोचो ना कि कौन सी संख्या जोड़ें, दसवीं संख्या और ग्यारहवीं संख्या जोड़ें कि इक्यावन हो जाए, लगातार होनी चाहिए। आप कहेंगे पच्चीस और छब्बीस, यानी कि दसवीं संख्या पच्चीस है तो पहली संख्या कितनी हो जाएगी पच्चीस में से नौ घटा दो यानी कि सोलह। अगर दसवीं संख्या लगातार संख्याओं में दसवीं संख्या पच्चीस है तो पहली संख्या कितनी हो जाएगी सोलह, सबसे छोटी पूछी गई यानी सोलह कर दो, ठीक है। और या आप ऐसे कहो कि अगर दसवीं संख्या पूछे तो आपका होता है ए प्लस नाइन, क्योंकि देखो पहली संख्या ए, दूसरी संख्या ए प्लस वन, तीसरी संख्या ए प्लस टू, चौथी संख्या यानी कि जितनी संख्या अगर A plus N minus one करें तो एंथ टर्म मिल जाएगा। यानी आपने कहा कि पहली संख्या ए प्लस वन, दूसरी ए प्लस टू, तो ऐसे दसवीं संख्या ए प्लस नाइन, क्योंकि दूसरी संख्या ए प्लस वन, दूसरी संख्या ए प्लस टू, ऐसे तीसरी संख्या ए प्लस टू, चौथी संख्या ए प्लस थ्री, ऐसे दसवीं संख्या A plus nine, A plus nine बराबर पच्चीस आपको दिया गया है तो ए बराबर सोलह। ऐसा प्रश्न कल करवाया था ना मैंने, क्या बताया था कि दूरी ले लो कुछ भी, ठीक है। अब दूरी ले लो, छः सौ अस्सी मिनट दिया गया, छः सौ अस्सी मिनट कितना हो जाएगा छः सौ अस्सी बटे साठ यानी अड़सठ बटे छः यानी चौंतीस बटे तीन यानी ग्यारह सही एक बटे तीन घंटे, ग्यारह सही एक बटे तीन यानी चौंतीस बटे तीन घंटे दिए गए, ठीक है। आपने कहा कि तीन चार सात और बारह का एलसीएम, तीन चार और बारह का एलसीएम बारह हो गया, बारह और सात का चौरासी, चौरासी ए अगर टोटल दूरी मानो तीन से जाने पे अट्ठाईस ए घंटे का समय लगेगा, चार से जाने पे इक्कीस ए घंटे का समय लगेगा, सात ए से जाने पे बारह ए घंटे का और बारह ए सात ए घंटे का। टोटल दिया गया है चौंतीस बटे तीन, जोड़ोगे अट्ठाईस इक्कीस उनचास सात छप्पन और बारह अड़सठ, अड़सठ ए बराबर चौंतीस ए बटे तीन यानी ए बराबर एक बटे छः हो जाएगा। ए बराबर एक बटे छः टोटल डिस्टेंस पूछा गया, आपने चौरासी ए माना था, ठीक है, चौरासी ए, ठीक है, कितना माना था चौरासी ए, तो ये कितना हो जाएगा आपको पता है एक व्यक्ति चौरासी है जाता है, दूसरा चौरासी है, तीसरा चौरासी है, चौथा चौरासी, यानी टोटल दूरी कितनी है? चली गई चारों व्यक्तियों द्वारा चार गुणे चौरासी है। ए बराबर एक बटे छः है तो वैल्यू रख दो, छः से कटेगा चौदह, चौदह चौको छप्पन। ये करवाया था कल वाले सेट में। देखो कहा गया कि एक बॉक्स है जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दी गई है, कहा गया अगर कवर करना है, ठीक है, <clears throat> square at the rate of per square metre उन्नीस सौ पचास रुपये आता है, तो आपसे बताना है वॉल्यूम का फिफ्टी परसेंट। अब देखो आपको कवर करने का हमेशा ध्यान रखना कि कवर करने का जो खर्चा होता है वो होता है two times of L B plus B, sorry two cover जो करने की एरिया होती है वो होती है two times of L B plus B H plus H L, ये टोटल सरफेस एरिया। आपको पता है ये तीन एक्स है, दो एक्स है, चार एक्स है, तो यानी कि टू टाइम्स ऑफ तीन दूनी छः, चार दूनी आठ, यानी छः आठ चौदह और बारह छब्बीस, एक्स स्क्वायर बराबर आपको दिया गया। अगर डेढ़ रुपये पर स्क्वायर मीटर है, उन्नीस सौ पचास रुपये का खर्चा आ रहा है, यानी कि टोटल एरिया कितना हो जाएगा, डेढ़ से डिवाइड कर दो, पंद्रह एक नम पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि तेरह सौ, तेरह सौ स्क्वायर मीटर। अब छब्बीस से कटे गए पचास हो जाएगा, दो से कटे गए पच्चीस हो जाएगा, यानी एक्स स्क्वायर बराबर पच्चीस, यानी एक्स बराबर पाँच। अब वॉल्यूम का आधा निकालना है, वॉल्यूम कितना होता है एल बी एच, यानी तीन गुणे दो गुणे चार, यानी कि तीन दूनी छः चौको चौबीस एक्स क्यूब, यानी कि चौबीस गुणे एक सौ पच्चीस का आधा पूछा गया, यानी एक बटे दो, दो से कटेगा बारह, बारह गुणे एक सौ पच्चीस, बारह गुणे सौ बारह सौ, और बारह गुणे पच्चीस तीन सौ, यानी कि पंद्रह सौ। ऐसे प्रश्नों को करना नहीं होता, उड़ाना होता है। आप मान लो दूरी डी है, कहा गया अगर बीस परसेंट चाल बढ़ जाए, पहले चाल मान लो एस थी, कहा गया अगर चाल बीस परसेंट बढ़ जाए, चाल बीस परसेंट बढ़ेगी तो समय कितना, देखो अगर चाल बीस परसेंट बढ़ने का मतलब अगर पहले फाइव एस मान लें तो पहले डी बटे फाइव एस का टाइम लगता था, अभी कितना लगेगा बीस परसेंट बढ़ गई यानी डी बटे सिक्स एस। और कहा गया कि जो समय का अंतर है यानी डी बटे फाइव एस माइनस डी बटे सिक्स एस वो है पच्चीस मिनट, यानी पाँच बटे बारह घंटे। अब इसी को सॉल्व कर लेना है, तो आप सॉल्व करोगे तो डी बटे तीस एस आएगा, डी बटे तीस एस बराबर पाँच बटे बारह। यहाँ से आप निकाल लो डी बटे पाँच एस, क्योंकि यूजुअल टाइम तो डी बटे पाँच एस लगता है, यानी छः से गुणा करना पड़ेगा, यानी डी बटे पाँच एस बराबर हो जाएगा पाँच बटे दो। डी बटे पाँच एस पाँच बटे दो है, यानी कि डी दूरी को यूजुअल स्पीड से जाने में पाँच बटे दो, आप कहा गया ट्वाइस जाना है, यानी कि इसका दो गुना, दो गुना जाना पड़ेगा तो दो गुना टाइम लगेगा, यानी पाँच बटे दो का दो गुना यानी पाँच घंटे लगेंगे। कहा गया कि जो टीच ये पाई चार्ट दिया गया वो टीचर्स की संख्या दिखाता है, सिक्स डिफरेंट सब्जेक्ट, टोटल जो टीचर्स हैं सोलह सौ। कहा गया three eighth of teacher who teach chemistry are females, females chemistry पढ़ाने वाले, देखो केमिस्ट्री अट्ठारह परसेंट लोग पढ़ाते हैं, उसका थ्री एट्थ, थ्री एट्थ मतलब तीन बटे आठ गुना, यानी तीन बटे आठ अट्ठारह परसेंट का जो है वो केमिस्ट्री की फीमेल है, ठीक है। कहा गया the number of male chemistry teachers, अब देखो थ्री एट्थ अगर फीमेल है तो पाँच बटे आठ मेल हो जाएंगे। Male chemistry teacher, what percent of total number of teachers who teach biology, bio कौन कितने लोग पढ़ाते हैं, बायो पंद्रह परसेंट। अब आपसे पूछा कि जो पाँच बटे आठ गुणे अट्ठारह परसेंट है, यानी अट्ठारह परसेंट का पाँच बटे आठ हिस्सा, वो पंद्रह परसेंट का क्या है, क्या पूछा गया, then the number of what percent of total, what percent यानी कितना परसेंट है, ठीक है। अब देखो बटे लगाओ, यानी ये इसका कितना परसेंट अगर निकालना है तो ये बटे ये गुणे सौ कर दो, तो आपका सीधे सीधे हो जाएगा दो चौको आठ, दो नौ अट्ठारह, तीन तिया नौ, तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच से पाँच कट गया, यानी तीन बटे चार गुणे सौ, यानी कि पचहत्तर परसेंट।
तो मुझे नहीं लगता आपको किसी प्रश्न में कोई दिक्कत हुई होगी। अगर कोई प्रश्न में ज्योमेट्री, अलजेब्रा, ट्रिगोनोमेट्री, मेंसुरेशन किसी भी प्रश्न के किसी भी कॉन्सेप्ट में दिक्कत हुई है तो स्टार बैच की क्लासेस देख लेना, अरिथमेटिक बहुत जल्दी स्टार्ट की जाएगी। बाकी आपको इससे कम समय में 25 मिनट तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा ले लिया आपको समझाते हुए कराने में। आपको कोशिश करना है कि 12 मिनट से ज़्यादा मैथ में ना लो ना लो यहाँ पे टेस्ट में। अब 12 मिनट अगर टेस्ट में लेने लग जाओगे तो आप वहाँ पे मान लेना कि अगर प्रेशर रहेगा तो 15 मिनट लगेगा। कि कैसा भी प्रश्न है, ये एक्सक्यूज ना दो मुझे कि टफ आता है, मैंने बहुत पेपर दिए लल्ला, तो डोंट वरी कि आप पहली बार पेपर देने जा रहे हो। मुझे ये ना बताया करो पेपर टफ आया, कठिन आया, कैसा आया, वैसा आया, मुझे मतलब नहीं है। मुझे बस मतलब है बारह मिनट में पच्चीस प्रश्न हुए या नहीं हुए। अगर नहीं हुए तो मतलब कम मेहनत करी थी, अगर हुए हो गए तो समझ लो ज़्यादा मेहनत करी थी। लेकिन ओवर <laughs> ओवर कॉन्फिडेंट ना होना, पेपर में जाओ तो एनएक्साइटी लेके ना जाओ, ओवर कॉन्फिडेंट होके जाओ। लेकिन अभी आप जब तक पेपर नहीं देने जा रहे हो, जब तक आपकी तैयारी ही चल रही है, तब तक ओवर कॉन्फिडेंट ना हो। बहुत सारी चीज़ें करने को है, हालांकि आप अच्छे हो पढ़ने में, मेहनत कर रहे हो। Good luck, all the very best for you all exams. Vande Mataram.